Good morning student, today I am starting new chapter angle. Angle आप लोग जानते हैं एंगल क्या होता है। डिफरेंट टाइप ऑफ Angles होते हैं, right angle, acute angle, obtuse angle, straight angle, reflex angle, zero angle, adjacent angle. ये सब मैंने आपको उसमें बताया है असाइनमेंट वर्क में। ये सब क्या होते हैं, इनके सबकी डेफिनेशन सब आपको पता है। Adjacent angle, two angle are called adjacent, ये सब आपको मालूम है। लीनियर पेयर, दो एंगल का सम 180 होता है, ये लीनियर पेयर होता है, ये सब आपको असाइनमेंट वर्क में बताया। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, एंगल का ऐसा पेयर जिसका सम 180 होता है, ओ 90 होता है, that is called complementary angle. Supplementary angle का ऐसा पेयर जिसका सम 180 होता है, that is called supplementary angles. इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आपको सब मालूम है। Now I am to starting exercise 2। Find the measure of the acute angle, obtuse angle and reflex angle in the following figure. इसमें आपको एक्यूट एंगल, ऑब्ट्यूस एंगल और रिफ्लेक्स एंगल बताना है। एक्यूट एंगल जो 90 से कम होते हैं, जैसे 50 60 है। ऑब्ट्यूस एंगल जो 90 से बड़ा होता है तो 50 प्लस 60 यानी कि ये 110 का एंगल हो गया, तो इसमें ऑब्ट्यूस एंगल 110 हो गया। रिफ्लेक्स एंगल जो 180 से बड़ा, 360 से छोटा, तो इधर वाला एंगल जो है वो आपका रिफ्लेक्स एंगल होंगे। तो जो जो वही होगा उसको आप देख के लिख देंगे इन दोनों फिगर में। At 2 o'clock, what are the acute angle and the reflex angle between the minute hand and the hour hand of the clock? जैसे घड़ी में अगर 2 बजेंगे तो छोटी सुई इस पे होगी और बड़ी सुई 12 पे होगी, तो इनके बीच का कितना एंगल है। हर दो नंबर के बीच में जो एंगल होता है वो 30 का होता है। 12 और 1 के बीच में 30 का, 1 और 2 के बीच में 30 का, तो 12 और 2 के बीच में हो गया 60 का, तो ये आपका एक्यूट एंगल हो गया 60 का। और रिफ्लेक्स एंगल निकालने के लिए 360 में से 60 को माइनस कर देंगे तो 300 आ जाएगा। तो जब घड़ी में 2 बजेंगे तो उसमें एक्यूट एंगल होगा आपका 60 और रिफ्लेक्स एंगल होगा 300। ऐसे घड़ी में जब आपका 5 बजेंगे तो छोटी सुई 5 पे बड़ी सुई 12 पर रहेगी, तो इसमें एंगल कितने का होगा, thirty, thirty, sixty, ninety, one twenty और 150। तो यहाँ ये एंगल जो होगा 150 को होगा, obtuse angle, that is called 150 या ऑब्ट्यूस एंगल। और जो रिफ्लेक्स एंगल होगा वो ये वाला होगा, 360 में से आप 150 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 210। तो ये रिफ्लेक्स एंगल हो गया 210 का, 180 से बड़ा है और 360 से छोटा है। Now come to the question number third, write the complement angle, complementary angle of each of the following. इसमें आपको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बताना है। तो कॉम्प्लीमेंट्री निकालने के लिए 90 में से माइनस कर दो, सबको 90 में से माइनस कर दो तो आपका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल आ जाएगा। एक क्वेश्चन हम कर रहे हैं, दिस वाला क्वेश्चन I am doing. ऐसे सप्लीमेंट्री में से 180 में से माइनस करना है, तो थर्ड का Six I am doing ninety में से ये माइनस करना है। अब नाइन्टी के नीचे, नाइन्टी के नीचे ये आपने ये लिख लिया, पर इसके ऊपर कुछ नहीं है, इसके ऊपर कुछ नहीं है, तो इसमें से एक कैरी ले लिया तो यहाँ हुआ एट्टी नाइन और जब इसमें से ये कैरी लिया तो वो वन वन ये मतलब डिग्री में है तो डिग्री में आया सिक्सटी, यहाँ सिक्सटी मिनट आएगा, पर इसमें से भी ये कैरी ले लिया तो यहाँ फिफ्टी नाइन लिखा, और वन मिनट में सिक्सटी सेकेंड होते हैं तो ये आपका सिक्सटी, मतलब ये जो पूरी लाइन है ये इसका मतलब नाइन्टी मिनट है, नाइन्टी डिग्री है। क्या है? नाइन्टी डिग्री। नाइन्टी डिग्री को हमने ऐसे तोड़ लिया, यहाँ एट्टी नाइन लिखा, यहाँ फिफ्टी नाइन और यहाँ सिक्सटी। अगर हम तीनों को प्लस करेंगे तो फिर नाइन्टी आ जाएगा, और उसके नीचे ये लिख कर और फिर हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो आपका ये आंसर आ गया thirty four degree forty nine minute and forty second. Ninety में से वन गया एट्टी नाइन, वन डिग्री में आपका सिक्सटी मिनट होते हैं, ये आपका नाइन्टी डिग्री है, तो एक डिग्री में से सिक्सटी मिनट होते हैं, तो यहाँ एट्टी नाइन बचा और यहाँ आएगा सिक्सटी, क्या आएगा? सिक्सटी आएगा। अब सिक्सटी में से हमने एक माइनस कर दिया सिक्सटी मिनट में से, तो यहाँ फिफ्टी नाइन बचा और वन मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं तो यहाँ आपका सिक्सटी सेकंड आ गया, और उसके बाद इसको माइनस कर दिया। ऐसे फोर्थ का ये वाला पार्ट है, वन एट्टी में से माइनस करना है क्योंकि इसमें सप्लीमेंट निकालना है, तो यहाँ वन सेवेंटी नाइन लिखा, यहाँ फिफ्टी नाइन लिखा और यहाँ सिक्सटी, और फिर इसके बाद लिखकर माइनस कर दिया। That is your answer. Choose the pair of supplementary angles, इसमें सप्लीमेंट्री एंगल्स का पेयर चुनना है। तो ये इसमें चार आंसर क्वेश्चन दिए हैं, तीन दिए हैं, तो इसमें से ये वाला पेयर जो है सप्लीमेंट्री, इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपका वन एट्टी आएगा। Choose the pair of complementary angles, इसमें थर्ड वाला है, इन दोनों को प्लस करेंगे तो आपका नाइन्टी आएगा। अब जैसे मैंने इसको प्लस किया है यहाँ पर नाइन्टी डिग्री फोर्टी मिनट में, ये ये इसको प्लस किया तो यहाँ आया वन सेवेंटी नाइन डिग्री, यहाँ सिक्सटी मिनट। अब सिक्सटी मिनट जो है वन डिग्री में चेंज हो गया, ये हो गया वन एट्टी डिग्री। ऐसे ये है आपका, इसको इसको प्लस किया तो eighty nine degree sixty minute आया और ये चेंज हो गया मिनट डिग्री में, तो ये आपका नाइन्टी डिग्री आंसर आ गया। Now come to the question number seven, an angle is equal to its supplement, find the angle. एक एंगल जो है अपने सप्लीमेंट के बराबर है तो उसकी वैल्यू क्या होगी, तो नाइन्टी नाइन्टी होगी। ऐसे इसमें कॉम्प्लीमेंट है तो इसमें nine forty five forty five होगी। सेवन्थ का फर्स्ट टाइम डूइंग, तो कैसे करना है, let the first supplement angle is equal to x, so the second supplement is equal to x, क्योंकि इसका जो सप्लीमेंट है वो इसके बराबर है, तो ये भी एक्स है तो ये एक्स होगा। और इन दोनों का सम किसके बराबर है, वन एट्टी के, two x equal to one eighty, x equal to one eighty minus two is equal to ninety. तो फर्स्ट एडजेसेंट एंगल एक्स आ गया और सेकंड भी आपका ये, ये हाँ ये आपका एक्स की वैल्यू क्या आ गई, नाइन्टी आ गई। ये कंप्लीट हो गया सेवन्थ का फर्स्ट कंप्लीट। ऐसे ही आपका कॉम्प्लीमेंट वाला है an angle is equal to, तो इसको भी आप ऐसे कर लेंगे। यहाँ हमने वन एट्टी के बराबर रखा था, यहाँ नाइन्टी के बराबर रखेंगे। Question number eight, the sum of two adjacent angle is one hundred ten, if one of the is forty degree less than the other, find the angle. Eight का फर्स्ट।
इसमें कहा था sum of two two adjacent angle is क्या है 110। तो एडजेसेंट एंगल आपको पता ही है। Let the first adjacent angle is equal to x, so the second adjacent angle is equal to 110 minus x. अगर पहला x है तो दूसरा क्या होगा 110 माइनस एक्स। पर इसमें ये कह रहा है कि if one of them is 40 degree less than the other, एक जो है दूसरे से 40 डिग्री कम है। मान लीजिए ये सेकंड, ये फर्स्ट है, ये आपका सेकंड है। अब ये वाला जो है इससे 40 कम है, अगर ये वाला इससे 40 कम है तो हमने इधर प्लस कर दिया 40, और उसके बाद इस लाइन को सॉल्व किया, एक्स इधर आ गया, प्लस का हो गया, और ये 110 प्लस 40 150, two x is equal to 150, x is equal to आ गया 75। तो पहला एंगल एडजेसेंट क्या आ गया 75, और दूसरा आएगा 110 minus 75 is equal to 35। Adjacent angle का मतलब होता है लगे हुए दो एंगल। जैसे मान लीजिए आपका एक एंगल ये है, अब इसमें एक लाइन हमने ये खींच दी, तो इस अब ये पूरा एंगल दो एंगल में बट गया, तो इस एंगल का एडजेसेंट ये होगा, ये वाला, इस एंगल का एडजेसेंट ये। तो अगर दो एडजेसेंट एंगल का सम 110 है, मान लीजिए इसका इसका सम 110 है, ये पूरा एंगल जो है 110 का है। अगर मैं इसको x मानता हूँ तो दूसरा क्या होगा 110 माइनस एक्स का होगा, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ये लिखा था। और उसके बाद हमारा ये सॉल्व हो गया, आंसर आ गया। नाइन्थ का first, two angles are supplementary, one of them is one third of the other, find the angles. Two angle are supplementary, one of them is one third of the other, find the angles. तो let the first angle supplement x, दूसरा क्या होगा 180 माइनस एक्स, क्योंकि सप्लीमेंट एंगल का मतलब क्या होता है, दो सम, दो एंगल का सम 180 हो, तो अगर पहला एक्स है तो दूसरा क्या होगा 180 माइनस एक्स। अब ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये, ये वाला जो है इसका वन थर्ड है, तो इसलिए इसका वन थर्ड कर दिया, और उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लिकेशन थ्री को इधर भेजा, three x equal to one eighty minus x, x इधर आ गया प्लस का हो गया, तो एक्स की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव डिग्री। तो सेकंड तो फर्स्ट तो फर्स्ट सप्लीमेंट्री एंगल क्या आ गया फोर्टी फाइव, और सेकंड क्या होगा one eighty minus forty five is equal to one thirty five. Supplementary angle का मतलब होता है एंगल का ऐसा पेयर जिसका सम वन एट्टी होगा, अगर पहला एक्स है तो दूसरा क्या होगा वन एट्टी माइनस एक्स होगा। नाउ टेंथ का first, two angle of supplementary one of them thirty degree less than, thirty degree less than the five time the other, find the angle. तो इसमें भी let the first angle be x, supplementary x, तो दूसरा क्या होगा वन एट। अब ये वाला एंगल दूसरे वाले एंगल के पाँच गुने से थर्टी कम ज़्यादा है। ये ये वाला एंगल जो है, ये वाला एंगल इसके पाँच गुने से थर्टी ज़्यादा है, थर्टी कम है। क्या कह रहा है? कम है, थर्टी लेस है। तो ये ये वाला एंगल और इसका फाइव टाइम ये हुआ, तो ये थर्टी कम है, तो हमने इसमें थर्टी से माइनस कर दिया। अब इसको सॉल्व किया, एक्स इक्वल टू अंदर इंटू किया तो nine hundred minus five x minus thirty x, ये फाइव एक्स इधर आया प्लस का हो गया, नाइन्टी में से थर्टी गया eight seventy, six x is equal to eight seventy, x is equal to eight seventy upon six, cut किया तो आया वन फोर्टी फाइव। तो फर्स्ट सप्लीमेंट्री एंगल कितना आ गया वन फोर्टी फाइव। तो सेकंड कितना होगा one eighty minus forty five is one forty five is equal to thirty five. तो सेकंड सप्लीमेंट्री एंगल आ गया थर्टी फाइव और फर्स्ट कितना है one forty five. Now come to the question number eleven. Two complementary angle are in the ratio two ratio three, find them. तो इसमें let the first angle two x, second three x, और कॉम्प्लीमेंट्री की बात कर रही है तो according to question two x plus three x is equal to ninety और फिर five x is equal to ninety, x is equal to one eighty upon O ninety upon five, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का मतलब नाइन्टी होता है ना, दो एंगल का सम नाइन्टी। तो पहला टू एक्स है, दूसरा दूसरा थ्री एक्स है, तो two x plus three x equal to ninety और five x equal to ninety, x equal to आ जाएगा नाइन्टी अपॉन फाइव, यानी कि एक्स की वैल्यू आ जाएगी एटीन। तो एटीन की वैल्यू जब इसमें रखेंगे तो थर्टी सिक्स आएगा और यहाँ रखेंगे तो फिफ्टी फोर आएगा। तो फाइंड देम किसने ऐसे कहा, ऐसे इसमें इसमें आपको वन एट्टी के बराबर रखना है। Let the first angle seven x, second five x, according to question seven x plus five x is equal to one eighty, twelve x is equal to one eighty और x is equal to one eighty upon twelve, और उसको सॉल्व करके एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो एक्स की वैल्यू यहाँ रखेंगे तो फर्स्ट एंगल आ जाएगा, सेकंड वैल्यू रखेंगे यहाँ आ जाएगा। Name all the pair of adjacent angle, इसमें एडजेसेंट एंगल बताना है। जैसे इसका एडजेसेंट क्या है, इसका एडजेसेंट ये है, तो इसमें आप सर्च करके बता देंगे। In the figure O A and O B are opposite x equal to one hundred five, x की वैल्यू वन हंड्रेड फाइव है तो वाई निकल जाएगा, और वाई की वैल्यू अगर फोर्टी है तो एक्स निकल जाएगा, क्योंकि एक लीनियर पेयर है, ये पूरे का वन एट्टी का एंगल बनाती है। अगर एक्स की वैल्यू वन हंड्रेड फाइव है तो वन हंड्रेड में से वन हंड्रेड एट्टी में से वन हंड्रेड फाइव माइनस कर देंगे तो वाई की वैल्यू निकल जाएगी। ऐसे फोर्टीन का फर्स्ट है। In the adjoining figure L angle L O N and angle M O N are form a linear pair. ये और ये लीनियर पेयर बना रहे हैं तो इसका इसका सम वन एट्टी के बराबर होगा, तो एक्स की वैल्यू हम निकाल लेंगे। In the adjoining figure O L and O M are opposite ray, और इसका इसका मतलब इस एंगल का सम, इस का और इसका सम एट्टी है, तो इसकी वैल्यू पूछी है, इसकी वैल्यू पूछी है, तो इसका इसका सम एट्टी है और इसकी वैल्यू पूछी है, तो ये पूरा वन एट्टी है, वन एट्टी में से एट्टी माइनस कर दिया तो इसकी वैल्यू आ गई एट्टी। तो angle N O P, N O P की वैल्यू आ गई हंड्रेड डिग्री। थर्ड, ये फिर ये, ये तो find angle L O N, L O N पूछा है, ये दोनों एंगल जो है आपस में बराबर हैं और इसकी वैल्यू पूछी है, ये नाइन्टी नाइन्टी का आएगा, ये नाइन्टी का आ जाएगा। One of the angle forming a linear pair is sixty. Linear pair का मतलब ऐसा होता है दो एंगल का सम वन एट्टी। जैसे ये मान लीजिए लीनियर पेयर है, ये एंगल और ये एंगल, इसका इसका सम वन एट्टी होगा, उसी को लीनियर पेयर बोलते हैं। तो one of the angle forming linear pair sixty, अगर ये सिक्सटी का है तो कितने का होगा, वन ट्वेंटी का होगा। One of the angle of forming linear one thirty five, अगर ये वन थर्टी फाइव का होगा तो वन एट्टी में से वन थर्टी फाइव माइनस करेंगे, जो आएगा वो यहाँ आ जाएगा। One of the angle of a linear pair is acute angle, अगर एक एक्यूट एंगल होगा तो दूसरा क्या होगा, ऑब्ट्यूस एंगल होगा। चौरासी फायदा था तो दूसरा क्या होगा, obtuse angle. Question number sixteen, find the value of x. इसमें एक्स की वैल्यू पूछी है, बड़ा आसान है। ये पूरा एक राउंड जो है थ्री सिक्सटी का बनाता है, तो hundred plus seventy five plus forty five plus x plus sixty plus forty equal to three sixty, x की वैल्यू निकल जाएगी। ऐसे इसमें भी एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। Name the vertic pair of vertical opposite. Vertical opposite angle वो होते हैं जब दो लाइन, वर्टिकल अपोजिट एंगल वो होते हैं जब दो एंगल, दो लाइन एक दूसरे को कट करती हैं, तो ये वर्टिकल अपोजिट एंगल हो। इसका वर्टिकल अपोजिट ये होता है, इसका वर्टिकल अपोजिट ये होता है। ये दोनों आपस में बराबर होंगे, ये दोनों आपस में बराबर होंगे। तो इसमें आपको वर्टिकल अपोजिट बताना है, इसमें बता देना है, ऐसे इसमें बता देना, इसको छोड़ देना। In the given pair y is equal to thirty, y की वैल्यू क्या है थर्टी, ये वाई जो है थर्टी का है, तो एक्स जेड और यू की वैल्यू, वाई थर्टी का तो you thirty का, क्योंकि इसका वर्टिकल अपोजिट ये है, तो वाई की वैल्यू अगर थर्टी है तो यू की वैल्यू थर्टी आएगी। और एक्स और वाई का सम वन एट्टी है क्योंकि स्ट्रेट लाइन है, तो वाई की वैल्यू अगर थर्टी है तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन फिफ्टी, और एक्स वन फिफ्टी का तो जेड भी वन फिफ्टी का होगा क्योंकि उसका वर्टिकल अपोजिट ये है। Now come to the question number nineteen, find the value of x. इसमें एक्स की वैल्यू पूछी है, तो ये सिक्स एक्स का है तो ये भी सिक्स एक्स का होगा क्योंकि इसका वर्टिकल अपोजिट है। और two x plus six x plus four x is equal to one eighty, क्योंकि स्ट्रेट लाइन वन एट्टी का एंगल बनाती है, तो उससे हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। ऐसे इसमें भी और ऐसे इसमें, two x plus x is equal to one eighty, three x is equal to one eighty, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी, तो इसमें एक्स की वैल्यू सिक्सटी आएगी और इसमें भी जो आएगा वो आएगा। In this way I complete exercise nine, question number nineteen and exercise two. तो ये एंगल्स चैप्टर जो है फिनिश हो गया। So I complete this chapter and exercise two and chapter angle. अब आप इसको करिए और if you feel any problem then you share your problem. Okay, thank you very much. कोई भी प्रॉब्लम होगी आप अपनी प्रॉब्लम को शेयर करें और बाकी सब अपनी कॉपी में कर लें।